Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको mini frill skirt बनाना बताऊंगी।
लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
ये मैंने सिर्फ 1 मीटर कॉटन क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। तो ये जो है ये फैब्रिक की लेंथ है और ये है इसकी विड्थ, ये फैब्रिक की विड्थ है। तो सबसे पहले हम इसे विड्थ वाइज फोल्ड करेंगे तो ये हमारी 2 लेयर हो जाएगी। अभी इसे हम ट्रायंगल शेप में बिछाएंगे तो इस तरह से हमारा 4 फोल्ड हो जाएगा। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो दूसरी साइड है वो खुली वाली साइड है। इस तरह से पूरे फैब्रिक को मैंने ट्रायंगल में बिछाया हुआ है। अभी ऊपर से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है। ऊपर से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें हमें 1 इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मेरी कमर की चौड़ाई 30 इंच है और उसका चौथा भाग होता है 7.5 इंच और 1 इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। तो टोटल मैंने 8.5 इंच पर निशान लगाकर एक राउंड शेप ड्रॉ कर दिया है। अभी उसके नीचे से हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो ऊपर की लंबाई मैं 10 इंच रखूँगी। ये 9 इंच की हमारी रेडी होगी तो हमें 10 इंच पर निशान लगाना है। आप जितनी लंबाई रखना चाहते हैं उतना आप निशान लगा सकते हैं। तो मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है। अभी पूरे राउंड में हमें 10 इंच पर निशान लगाते जाना है। पूरे राउंड में हम 10 इंच पर निशान लगाते जाएंगे और एक राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। ऊपर से हमारा 2 इंच का इसमें बेल्ट भी ऐड होगा। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये 2 फ्रिल है फ्रंट और बैक के लिए। अभी एक साइड से इसकी बंद वाली साइड है, इसे भी हम कट कर देंगे और इस तरह से ये 2 पार्ट है फ्रंट और बैक के लिए। अभी ये जो बचा वाला फैब्रिक है उसमें से हम नीचे के लिए फ्रिल कट करेंगे। अभी ये जो बचा हुआ फैब्रिक है उसे मैंने 4 फोल्ड में बिछाया हुआ है। अभी इसमें से जितनी फ्रिल निकलती है उतनी हम फ्रिल निकाल लेंगे। तो नीचे की फ्रिल के लिए मैंने 6 इंच पर निशान लगाया है। दूसरी साइड भी हम 6 इंच पर निशान लगाकर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। प्रॉपर हमें 6 इंच पर ही निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस तरह से हमें 2 फ्रिल कट करनी है फ्रंट और बैक के लिए। अभी नीचे की साइड भी हमें 6 इंच पर ही निशान लगाना है। तो इस तरह से हम 2 फ्रिल कट करेंगे फ्रंट और बैक के लिए। अगर आपके पास ज़्यादा फैब्रिक है तो आप ज़्यादा फ्रिल भी कट कर सकते हैं या फिर फ्रिल की लंबाई भी आप बढ़ा सकते हैं। 6 इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और ये हमारी दोनों फ्रिल कट हो जाएंगी फ्रंट और बैक के लिए। अभी इसे हमें कट कर देना है। आप चाहे तो नीचे की फ्रिल की लंबाई बढ़ा भी सकते हैं। तो इस तरह से मैंने फ्रिल को कट कर दिया है। ऐसी मैंने 2 स्ट्रिप कट की हुई है।
अभी सबसे पहले जो हमारी पट्टी है उसमें हम गैदर्स बनाएंगे। तो सबसे पहले इसकी ऊपर से इसकी बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है पूरी पट्टी में। पूरी पट्टी की बॉर्डर में हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है दोनों पट्टी की बॉर्डर को। डबल फोल्ड करके सिलाई लगाने के बाद हम हाफ इंच पर बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगाएंगे गैदर्स बनाने के लिए पूरी पट्टी में। और ये जो दूसरी पट्टी है उसमें भी हमें डबल फोल्ड करते हुए पूरी पट्टी में सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई हम एक ही साइड से लगाएंगे। तो ये मैंने इसमें बड़ा टाका करके सिलाई लगाई है दोनों पट्टियों में। अभी हमें एक धागे को खींचते हुए हल्के हल्के इसकी गैदर्स बनानी है। ये कॉटन क्रेप का फैब्रिक है, इसलिए इसमें हल्की हल्की गैदर्स पहले ही बन चुकी है बड़ा टाका करके सिलाई लगाने से। अभी हमें एक धागे को खींचते हुए हल्की हल्की और भी गैदर्स बना लेनी है। इस गैदर्स को हम अच्छे से सेट कर लेंगे। इसकी गैदर्स हमें उतनी बनानी है जितनी हमारा बॉटम का ऊपर वाला पार्ट है उसमें हमें इसे सेट कर सके उतनी हम गैदर्स बना लेंगे। अभी ये जो ऊपर का पार्ट है इसके ऊपर हमें इस गैदर्स को सेट करना है। तो ये गैदर्स हम सीधी साइड से ही लगाएंगे। तो हाफ इंच हमें गैदर्स को ऊपर की तरफ रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। हाफ इंच फैब्रिक ऊपर की तरफ रखते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे और इस तरह से हम इसमें फ्रिल अटैच कर लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से दूसरा जो पार्ट है उसके ऊपर भी हमें फ्रिल को सीधी साइड से ही रखना है और हाफ इंच अंदर की तरफ दबाते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। इसी तरह से गैदर्स को अच्छे से सेट करते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो फ्रिल की नीचे की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी, और इसकी बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड कर लिया है। अभी हम इसमें एक साइड से सिलाई लगा देंगे। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके लिए बेल्ट कट करेंगे। तो जो बचा हुआ फैब्रिक था उसमें से मैंने दो पट्टियाँ कट की हुई है और इसकी चौड़ाई मैंने चार इंच रखी है और लंबाई हमें उतनी लेनी है जितनी हमारी कमर की चौड़ाई है, यानी हमारी स्कर्ट की चौड़ाई है उतनी हमें लेनी है। अभी ये जो दोनों पट्टियां हैं उसे हमें एक दूसरे के ऊपर रखते हुए एक साइड से इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने पट्टी को जॉइंट कर लिया है। अभी जो हमने स्कर्ट में सिलाई लगाई थी वहाँ से हमें सेंटर में ही पट्टी को रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। जो हमारी सिलाई है वो बिल्कुल सेंटर में आनी चाहिए। इस तरह से हमें इस पट्टी को अटैच कर लेना है दूसरी साइड तक। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है।
अभी पहले हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें एक सिलाई लगानी है। पहले हाफ इंच तक हम इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हम पूरी पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। जो हमारी अंदर की सिलाई है उसे हमें अंदर की तरफ दबाते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। इसमें से हम इलास्टिक पास करने वाले हैं। पूरी पट्टी में हम सिलाई लगा देंगे पट्टी को फोल्ड करते हुए। तो ये देखिए मैंने इसमें बेल्ट अटैच कर लिया है। अभी हम इसमें से इलास्टिक पास करेंगे। तो ये मैंने इलास्टिक लिया है और इसकी लंबाई आपको उतनी लेनी है जितनी आपकी कमर की चौड़ाई है, उससे दो इंच कम का इलास्टिक रखेगा। तो मैंने 28 इंच का इलास्टिक लिया है, मेरी कमर की चौड़ाई 30 इंच है। अभी इस इलास्टिक को हम सेफ्टी पिन की मदद से पूरे बेल्ट में से पास कर लेंगे। और सेफ्टी पिन की मदद से अच्छे से हमें इलास्टिक को पास कर लेना है। उसके बाद हम दोनों फैब्रिक को मिलाते हुए इसमें साइड की सिलाई लगा लेंगे। दोनों फैब्रिक को मिला लेना है और इसके ऊपर हमें साइड में सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इलास्टिक को पास कर लिया है। अभी हमें इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और इसके सेंटर में एक सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने इसके सेंटर में सिलाई लगा दी है और इस तरह से हमारा मिनी स्कर्ट बनकर रेडी हो चुका है। और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.